Hello दोस्तों, इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि अपने वाटसप में लॉक केसे लगाए या अपने वाटसप में पासवर्ट केसे सेट करें, जिससे हमारा वाटसप हमारे सिवा कोई और ना खोल सके तो इस वीडियो के साथ end तक बने रही है और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए बलते हैं हमारे फोन की स्क्रीन पर सबसे पहले हम हमारा WhatsApp on कर लेते हैं WhatsApp on करने के बाद हमें उपर 3 dots दिख रहे हैं हम इस पर क्लिक करेंगे अब यहां से हम settings में जाएंगे settings में क्लिक करने के बाद हमारे सामने कुछ options आ जाते हैं यहां से हम accounts में जाएंगे यहां से हम two step verification पर क्लिक करेंगे two step verification पर क्लिक करते हमारे सामने कुछ इस तरह का interface आ जाता है यहां से हम enable पर click करेंगे अब यहां पर हमें 6 digit का pin डालना है जो भी हम हमारे WhatsApp के log में डालना चाहते हैं तो हम यहां पर डाल देते हैं यहां पर लिखा है confirm your pin तो वही pin हम यहां भी डाल देंगे अब यहां पर हमसे यह email ID मांग रहा है ताकि अगर आप by chance अपना password भूल जाते हैं तो आप इसे अपनी email ID से reset कर सकते हैं आप यहां डालना चाहें तो डाल भी सकते हैं और skip भी कर सकते हैं तो हम यहां पर अपना email ID डाल देते हैं यहां पर email ID डालने के बाद हम next पर click करेंगे अब यहां पर लिखा है confirm your email address तो यहां पर हमें फिर से हमारा email ID डालना है confirmation के लिए तो हम डाल देते हैं email ID डालने के बाद यहां पर option आ रहा है save का तो हम इसे save कर देंगे अब यहां पर लिखा है two step verification is enabled तो हमारा password हमारे WhatsApp पर लग चुका है अब इसे हम यहां से done कर देते हैं अब हम हमारे WhatsApp से बाहर आ जाते हैं फिर से हम हमारे WhatsApp को open करेंगे तो यह देखिए जैसे हम हमारा WhatsApp open कर रहे हैं यह हमसे password मांग रहा है तो इस तरह से आप अपने WhatsApp पर lock लगा सकते हैं वीडियो अगर आपको अच्छे लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें